है आइसका टॉपिक है हमारा स्लेब का बीम बॉटम होता है उसका किस तरह का आपको निकालना है यह ऊपर हमारा स्लेब और यह मारा बीम मैं आपको ड्राइंग में समझाता हूं एक बार यह 48 नमबर का कॉलम यह 49 का कॉलम तो आपको ड्राइंग में ये देखना है कि इनके बीच में कौन सा बीम आने वाला इस पर इस बीम यहां से यहां तक का जो बीम है उसका साइस कहा है तो यहां पर लिखना है आपको ड्राइंग में चेक करना है यहां पर दिख रहा है अब बी सेवेंटिनाइन दोसों बाइच छेसों इसकी हाइट है 600 है इस तरीके से दोटर हमारी बिल्डिंग की हाइट है 3.35 तो अब यह जो हाइट है बीम बॉटम जहां तक कि आप कॉलंग को कास्ट करोगे यहां तक फ्लोर से यहां तक आपको कॉलंग कास्ट करना है इसके बाद यहां पर जो है बीम बॉटम यहां पर लगेगा आपका यहां पर टोटल हाइट इन जितने भी आपकी हाइट तो यहां पर हम आरी निगल हईड देखें हैं हमारी वींक्तर हैं है फोटल है यहां है जयी होग भी स्टाइय का अब यहां 600 सकते देखें यह इससे माईनत करो हैं हैgt हैं तो पॉइंट व्लोंक संप्सकों से उपना करद तक इसी तरीके से आपको यहां पर दिया है यह 30 नंबर कॉलम और 31 नंबर कॉलम इसके बीच में अभी 54 तो यह दोनों कॉलम को आपको किस हाइट पर अभी 54 को हम ड्राइंग में देखते हैं क्या साइज इसमें दिया हुआ है यह रहा एफ भी 54 तीनसो बाइच शेसो तो यहां पर हमारा सेम इस तरीके का यह यहां पर आपको जो आपके दो दोनों कॉलम है यह दो जो कॉलम है इस पर आपको कास्टिंग करवाना है 2.75 जो कि हमने अभी अभी निकाला है 2.75 उसके बाद इस वाले लाइन में जो है सब बॉटम टंगा सकते हैं आप है आप सामने जो दिखरा है यह जो एंड़ ग्रेर्ड जो मैंने बनाया है यह है जैक पाई पह जिसमें बाटम को ओते नगाें जो कि दो हमारा कॉलम यह बाटम को इस तरब fiance खील्यान केória कि नग्लेल्ट को इससे में से क्पाईasER काप कर्दी और यह अग क्यों को यह दो कि अज़िए पर कॉलम काश्ट हो गया इस पर सामने के तरफ केंटी लिवर जो है बीम निकला हुआ इसका बॉटम पहले ठोक दिया गया इसके बाद इसके तो पर बली भर करते हैं इसके सामने इसके बिवाद कि जब घुड़ा हुआ यहां पर ज़क रहा है हमारा को निक्टड़ करें परें पर ज़क हो गया इसका सटेकर बाद जाए हमारा कॉलम पाच थी कि ज़्म हो गया है कि आप पाक वे जो गया है झाल झाल